गुट मॉर्णिंग ओल अफ यूँ आज हम पढ़ेंगे पार दूसरा गोल और यह है कख्षा सक्स का चलिए क्या लिखा है इसमें इस पार का नाम पढ़कर आपके मन में कुछ गोल वस्तुओं के नाम या चित्र उभ्रे होंगे गोल गेन, गोल गोल रोटी, गोल चंदरमादी लेकिन यहाँ पार एक विशेश प्रकार के गोल और उसे करने वाले के बारे में हैं ठीक है जब हम बुलते हैं गोल मतब राओन ठीक है तो धेर सारे चीज़े हमारे दिमाग में आती हैं लेकिन यह जो पार्ठे यह है किसी खि यहाँ पाड़ एक प्रसित्य खिलारी के संस्मरंग का एक अहिश है आए इसे पढ़ते हैं और जानते हैं कि कौन थे वे प्रसित्य खिलारी ठीक है तो सबसे पहले हम लोग खिलारी के बारे में पढ़ते हैं हाँ यह है लेखक और यही है वो खिलारी यदि कोई खिलारी अपनी आत्मकता का नाम गोल रखे तो इस नाम को पढ़कर इतना ही तुरन समझ में आ जाता है कि उसे खेल से कितना प्यार रहा होगा जी हाँ वे अमर खिलारी है हौकी के जादुगर कहे जाने वाले मेजर धान्चन तो यह जो खिलारी है और यह उथर जो है यह जो पार्ट की जो लेखक है उनका नाम है मेजर धान्चन इतने महान की भारत उनके जन्दिन को राष्टिय खेल दिवस के रूप में मनाता है जिससे लाखों भारतवासी उनके जीवन से प्रेणा ले सके इतने महान खिलारी की भारत का सरवच्य खेल पुरसकार खेल रतना उनके नाम पर दिया जाता है तो ये है ये खिलाडी और हमारे आज के लेखक जिनका नाम है मेजर धान्चन चलिए पढ़ते हैं ये वाला पाठ हम लोग खेल के मैदान में धक्का मुक्की और नोग जोकी घटनाए होती रहती है खेल में तो यह सब चलता है जिन दिनों हम खेला करते थे उन दिनों भी यह सब चलता था अब आप लोग भी स्कूल में खेलते हो तो धक्का मुक्की और जो खुती रहती है होता है ना खेलने में ऐसा होता है तो यहाँ पर लेखा करते हैं कि जब हम लोग भी खेला करते हैं तब ही यह सारी चीज़े होती थे सन 1923 की बात है उन दिनों मैं पंजाब रेजिमेंट के और से खेला करता था ये धान में रखना 1933 और कहां से खेला करते थे वो पंजाब रेजिमेंट के और से एक दिन पंजाब रेजिमेंट और सैंपर्स और माइनर्स टीम के बीच मुकाबला हो रहा था दो टीम थी एक है पंजाब रेजिमेंट जिसमें हमारे खिलाड़ी थे हमारे लेखक और दूसरी कोई से टीम थी सैंपर्स और माइनर्स टीम माइनस टीम तीम की खिलारी मुझे से gain चिनने की कोशिश करते लेकिन उनकी हर कोशिश बेकार जाते अब यह जो हमारे लेकाकाख है यह क्हिलते थे? हाकी, ठीक है तो अब ये जब मुकाबला चल रहा था तो जो आगे वाले टीम थी, माइनर स्टेम उसके खिलारी क्या करते थे, उनसे गेन खिनने की कोशिश करते थे, लेकिन हर कोशिश उनकी बेका चाथे, इतने में एक खिलारी ने घुस्से में आकर हौकी स्टीक मेरे सिर पर दे मारी, अब देखो वो लोग बॉली ने चीन पाए थे मेजर धान चन से, ठीक है, इसलिए किसी खिलाड़ी को गुस्सा आ गया, उसे गुस्से में आकर एक होकी स्टिक, क्या क्या, येस, लेखक के सिर पर दे मारी, मुझे मैदान से बाहर ले जाया गया, थोड़ी देर बार मैं पट इसलाम मैं जरूर लोगा, क्या कहा उन्होंने, मेजर धान चन जी ने उस खिलाड़ी को कहा, कि तुम चिंदा मत करो, मैं न ये इसका बदला लोगा, बदला मनलब रिवेंच, इतना कहते ही, वहक यारे घवरा गया, अब हर समय मुझे ही देखता रहता, कि मैं कब उसके सिर पर हौकी स्टिक मारने वाला हूँ, अब देखो, पहले देखर ने उसे बोल दिया था, कि मैं बदला लोगा, तो खिलाड़ी डर गया, उसको लगा कि अभी ये में मुझे बारेगा, मैंने एक के बाद एक जट पर 6 गोल कर दिये, कितने गोल के हैं, 6 गोल, खेल खत्म होने तो शायद मैं तुम्हें दो ही गोल से हरा था, क्या कहा लेखक ने, लेखक ने कहा, कि इतना घुस्सा खेल में अच्छा नहीं है, अगर तो वहां के नहीं मारते तो मैं तुम्हें सिर्फ दो गोल से हरा था, अब कितने गोल से हरा था, 6 गोल से, वहां खिलाड़ी सच्मु तो इन्होंने भी नहीं मारा तो देखो रिवेंज भी किस टाइब से ले सकते हैं सच मानों बुरा काम करने वाला आदमी हर समय इस बास से डरता है डरता रहता है कि उसके साथ भी पुराई की जाएगी आज मैं जहां भी जाता हूँ बच्चे वह वोड़े मुझे खेल लेते हैं और मुझसे मेरी सफलता का राज जानना चाहते हैं अब जो भी सफल वेक्ती रहते हैं उसको लगता है न कि उनसे पूछना चाहिए क्यों है आप सफल हो तो क्या राज है वैसे इनको भी पूछते मेरे पास सफलता का कोई गुरु मंत्र तो है नहीं अब वो कहते हैं कि कोई गुरु मंत्र तो है नहीं मेरे पास सफलता का हर किसी से यही कहता कि लगन साधना और खेल भावना ही सफलता के सबसे बड़े मंत्र है आप इस पॉंडलाइन कर देजिए लगन साधना और खेल भ बाद में हम जासी आकर बस गए 16 साल की उब्र में मैं फर्स ब्राह्मन रेजिमेंट में एक साधारन सिपाई के रूप में भरती हो गया जन कब हुआ उनका 1904 में प्रयाग में फिर वो लोग कहाब पर आकर सेटल हो गए जासी और वो 16 यर के थी तब एक सिपाई के रूप में भरती हो गए फर्स ब्राह्मन रेजिमेंट थी का अपे कर दो ध इच्छी समय नहीं था सेनिक जब चाहे मैदान में पहुद जाते और भैस शुरू कर जाते कोई टाइमिंग फिक्स नहीं था जब सीपाईयों को लगा कि खेलना चाहिए तो जाते और प्रक्टिस करते अब बैस करते मतलब प्रक्टिस उस समय तक मैं एक नव सिखिया जैसे जैसे मेरे खेल में निखा राता गया वैसे वैसे मुझे तरक्टि भी मिलती गई जैसे जैसे ना उनका गेम में इंप्रोवा वैसे उनको प्रोमोशन भी मिला सन 1936 में बर्लिन ओल्मपिक में मुझे कप्तान बनाया गया था अब 1936 में बर्लिन में जो ओलमपिक हुआ थाoken उसमें वो कौन थे Captain उस समय मैं सेना में लांज नायक था बर्लिन ओलंपिक के लोग मेरे होकी खेलने के धंग से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने मुझे होकी का जादुगर कहना शुरू कर दिया अब देखो बर्लिन ओलंपिक में जो भी लोग खेल देखने के लिए गए थे उन्होंने देखा कि यह कैसे खेल खेलते हैं हमारे major धान्चन तो उन्होंने क्या कहा उन्होंने वो इतने प्रभावाइट होयों से कि उन लोगोंने major धान्चन को hockey का जादूगर कहना शुरू कर दिया ऐसा क्यों कहा क्योंकि पता है उनकी जो hockey stick रहते था उसको यहां मतलब नहीं कि सारे गोल मैं ही करता था अब देखो यह में चीज है क्या का इन्होंने कि मुझे लोग हकिका जादुगर कहते थे लेकिन इसका मतलब ऐसा नहीं था कि सारे गोल मैं ही करता था अब देखो वो क्या करते थे वो गुरूप में हर किसी को इकवल चांज देत ठीक है मैं तो हमेशा यह कोशिश रहे थी कि मैं गेन को गोल के पास ले जाकर अपने किसी साथी को दे दो ताकि उसे गोल करने का श्रेय मिल जाए देखो कि अच्छा आठिटूड है कितनी अच्छी खेल भावना है देखो उनका अब अच्छली उनकी पर कोई होता तो क्या क लेकिन वो क्या सोचते थे कि सब लोगं को चांस मिलना चाहिए इसलिए वो गोल के पास गयन लेकर जाते थे दूसरे खिलाड़ी को दे दे देते थे ताकि उसे गोल करने का श्रेय मिल जाए उसके नाम पर भी लिखा जाए कि भाई इसने इतने गोल कि अपने इस खेल तिशने समय में हमेशा इस बात का धान रखता था कि हार या जýत मेरी नहीं बल कि पूरे देश की यह जहां कोงपतां कि मेरी फैसे नहीं ही ? पूरे देश की है चलिए next अब क्या है इसके बाद लेका का परिचे अच्छे यहाँ पर आपको कुछ questions पूछे हैं आपको अपने हिसाब से answer देने ठीक है है मुझे जो लगा वो मैंने यहाँ पर कर दिया है यहाँ यहाँ पर कुछ questions दिये हैं तो उनके सामने star बना था जो आपको answer लगता है दोस्त खेल में इतना गुस्सा अच्छा नहीं मैंने तो अपना बदा ले ही लिया है अगर तुम मुझे होके नहीं मारते तो शायद मैं तुम्हें दो ही गोल से हरा था मेजर धायंचन के इस बास से उनके बारे में क्या पता चलता है वे अत्यंत प्रोधी थे वे अच्छे धां से बदला लेते थे उन्हें होके मारने पर वे अधिक गोल करते थे या फिर वे जानते थे कि खेल को सही भावना से खेलना चाहिए या पर मैंने लास वाले पर स्टार बनाया है वे जानते थे कि खेल को सही भावना से खेलना चाहिए फिर है सेकंड क्वेशन लोगों ने मेजर धांचन को हौके का जादुवर कहना क्यों शूरू कर दिया इसमें भी ऑप्शन है उनकी होकी खेलने की विशेश कवशलने के कारण उनकी होकी स्टेक की आरो की विशेश दाओ के कारण होकी के लिए उनके विशेश लगाओ के कारण और हैलास में उनकी खेल भावना के कारण तो मुझे यहाँ पर सही आंसर लगा उनके होकी खेलने के विशेश काउशल के पार चलिया आगे हाँ यहाँ पर है matching ठीक है पार्ट में से चुनकर कुछ शब्द नीचे दिये गए है अपने समों पें पर चाचा किजिए फिर उसकी meaning ढूंड दिये इंटरनेट भी यूज़ कर सकते हो शब्द कुछ भी यूज़ तो यह क्या है भारतिय सेना का एक पर्द रैंक है बर्लीन ओलंपिक वर्ष उन्ने सो थर्थिस में जर्मनी के बर्लीन शहर में आयोज़ित ओलंपिक खेल प्रतियोगी था जिसमें 49 देशों ने भाग लिया था थर्ड पे हैं पंजाब रेजिमेंट स्वतंत्रता से पहले अंग्रेजे के अंग्रेजों के भारतिय सेना का एक दल दें सेंपर्स और माइनस टीम अंग्रेजों के समय का एक होकी दल सुवेदार स्वतंत्रता से पहले सुवेदार भारतिय सैन्य अधिकारियों का दूसरा सबसे बड़ा पत था दे इंगलास छावनी सैनिकों के रहने का क्षेतर अब यहाँ आपना कुछ-कुछ आप में पार्ट में से चुलकर कुछ-कुछ पंगतिया दी है उसकी उपर क्लास में दिस्कस करना है आपको जो भी लगता है वो आपको नोट करना है चलिए फिर आगे हैं सोच विजार के लिए इसमें कुछ क्वेशन्स पूछे हैं धानचन की सफलता का क्या रहस्ता था क्य हैं किन बातों से ऐसा लगता था कि धानचन सोहाम से पहले दूसरे को रखते थे याद करो है ता कि और बिजेन कुछ जाए और यो मैं मैंगे हम समझ में आता है कि ध्यानचन स्वायम से पहले दूसरों को रखते थे और एक चीज थी कि वो हार जीत के बारे मेरी हार या मेरी जीत नहीं सोचते थे वो पूरे देश के बारे में सोचते थे चलिए आगे हाँ ये देखे शब्दों के जोड़े विभिन्न प्रकार के तो सबसे पहले ये कव देखते हैं अब यहाँ पर देखो यहाँ पर एक वर्ड लिखा है जैसे जैसे उसके बीच में एक दाश है उसे कहते है योजक चिलना ठीक है जैसे जैसे मेरे खेल में निखार आता गया वैसे वैसे मुझे तरक्य मिलती गई अब यहाँ पर है जैसे जैसे वैसे वैसे सेम वर्ड है दो बाराया है ठीक है इसे कहते है शब्द युगम ठीक है और दो शब्दों के बीच में चोटी से रेखा दिये हैं इसे कहते है योजक शब्द अब आपको भी ऐसे पाथ शब्द लिखने है ठीक है चलिए फर्स कभी-कभी दिन रात-रात हम लोग जोगे में रात-रात बर जाकर मैंने पढ़ाई की दिन घर-घर फिर है कन-कन फिर अभी-अभी ठीक है फिर खो खेल के मैदान में धक्का-मुकी और नोग-जोग की घरनाई होती रहती है अब इसमें देखो कुन से वड़ाये हैं धक्का-मुकी और नोग-जोग अब यहाँ पर भी शुबदों की जोड़े आ हैं लेकिन यह दोनों शब्त कैसे हैं अलग-अलग है भिन्न-भिन्न है चलो अभी ऐसे ही लिखने हैं हमें जैसे, पहला लिखिए उल्टा-पुल्टा, फिर अनाप-शनाप, पानी-वानी, जूट-मूट, चलिए और क्या है, और इसमें आप भूका पैसा भी लिख सकते हो, उल्टा पुल्टा अनाप्षना पानी वानी जूट मूट भूका पैसा चलिए फिर है गव हार या जीत मेरी नहीं बलकि पूरे देश की है अब यहाँ पर भी दो शब्द है हार या जीत और यहाँ निक्स लाइन में क्या लिका है आज मैं जहां में जाता हूँ बच्चे वह बुठे मुझे घेल लेते हैं आपने यहाँ पर देखा क्या जहाँ पर अंडर्लाइन किया है हार जीत यह कुल से वर्ड है अपोजिट वर्ड्स है बच्चा बुठा है ना हां तो ओकी ठीक है तो ऐसे अगर आपको अगर कुछ शब्द होगे तो आप यहां पर लिख सकते हो जैसे सुख दुख, सुबह शाम, माता पिता, दिन रात या फिर काला गोरा ठीक है फिर आगे दिया है कि ऐसे ही कुछ वर्स नीचे दिये हैं लेकिन यहां पर योजक चिन्न नहीं उसक जैसे अच्छा या बुरा तो आपको यह कैसे लिखना है अच्छा फिर योजक चिन्न चोटी से डाश और फिर लिखना है बुरा फिर कैसे लिखोगे छोटा डाश बड़ा अमीर चोटा चोटी से डाश देनी है और फिर लिखना है गरे उत्तन डाश दक्षिन गुरु डा शिश अमरत डाश फिश अब जहां पर यह च्छोटी से डाश हमने योज किये हैं योजक चिन्ना